Hello friends, welcome to our YouTube channel GK competition academy. तो फ्रेंड, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के नगर नियोजन के बारे में, सिंधु घाटी सभ्यता के नगर निर्माण कला के बारे में। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ये। इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय व्यवस्था कैसी थी, नगर नियोजन कैसा था। क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आप सभी ये जानते होंगे कि सिंधु घाटी किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध थी, अपनी नगरीय सभ्यता के लिए जानी जाती थी। ये प्रथम नगरीय क्रांति भी सिंधु घाटी सभ्यता को कहा जाता है। यानी सिंधु घाटी जो सभ्यता थी वो नगरीय सभ्यता थी, शहरी सभ्यता थी। यहाँ के लोगों का जो जीवन था वो नगरीय था, शहरी तरीके का था। तो आज हम बात करेंगे उसी सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय व्यवस्था के बारे में कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो नगरीय नियोजन था, नगर नियोजन था, नगरों का विन्यास था, वो किस तरीके से था। तो सबसे पहले हमने आपको बता ही दिया कि सिंधु घाटी सभ्यता अपने नगर निर्माण कला के लिए जाना जाता था कि सिंधु घाटी जो सभ्यता है अपने सुनियोजित नगरों के निर्माण के लिए जानी जाती थी। तो हम बात करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता फेमस किस चीज़ के लिए थी, अपनी सुनियोजित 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 नगर निर्माण नगर निर्माण व्यवस्था। यानी जो सिंधु घाटी सभ्यता थी दोस्तों किस चीज़ के लिए फेमस थी, अपनी सुनियोजित नगर निर्माण व्यवस्था के लिए फेमस थी। फर्स्ट बात याद रखना, इस चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा फेमस थी सिंधु घाटी सभ्यता। सुनियोजित का मतलब है एक अच्छे ढंग से नियोजन जिसको व्यवस्थित किया गया हो, ऐसे नगरों के निर्माण के लिए जानी जाती थी, जिसको नक्शे के हिसाब से नगरों का निर्माण किया गया हो। जैसे आपने देखा होगा हम घर बनाते हैं नक्शे के आधार पे, उसी प्रकार यहाँ पे शहरों को जो बनाया गया वो एक तरीके से नक्शे के आधार पे, डिजाइन के आधार पे हम कुल मिला के कह सकते हैं व्यवस्थित रूप से बनाया गया था। ऐसा नहीं था इन नगरों में कि कोई चीज़, कोई घर कहीं बन गया, कोई घर कहीं बन गया। जैसे हमारे प्रेजेंट टाइम में गाँव बसे हुए होते हैं तो गाँव में देखा होगा, ढाणियों में देखा होगा, एक घर उस कोने में बनाया तो एक घर उस कोने में बनाया। ऐसा नहीं था कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे वो व्यवस्थित रूप से निर्मित थे, नियोजित रूप से निर्मित थे। और इसी चीज़ के लिए सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी, विश्व में फेमस हुई, विश्व में प्रसिद्ध मानी जाती है। इसी कारण सिंधु घाटी सभ्यता को किस कारण के अपनी सुनियोजित नगर निर्माण की व्यवस्था के लिए दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता को क्या कहा जाता है, याद रखना, मैंने पहले भी बता चुका हूँ इनको, इसको नगरीय सभ्यता कहा जाता है। किसको कहा जाता है, नगरीय सभ्यता कहा जाता है। नगरीय सभ्यता क्या कहा जाता है, और शहरी सभ्यता भी कह सकते हैं हम। नगरीय या शहरी एक ही बात होती है दोस्तों, लेकिन मैं आपको अलग-अलग इसलिए लिख रहा हूँ कि बाई चांस वो नगरीय ना देके शहरी दे सकता है। वो ये भी कह सकता है कि प्रथम नगरीय क्रांति, प्रथम नगरीय क्रांति भी कहा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा मैंने आपको पहले दो तीन पॉइंट्स और बताए थे, तो ये तो नगरीय व्यवस्था के आधार पर हो गई। इसके अन्य नाम और मिलते हैं दोस्तों, इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कांस्य युगीन सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको आर्य पूर्व नागरिक सभ्यता भी कहते हैं, नागरिक सभ्यता भी कहते हैं। ये तो अन्य नाम में आ गए दोस्तों, इनको तो आप बेसिकली अलग से याद कर लेना। लेकिन हम बात करें कि सुनियोजित नगर निर्माण व्यवस्था के कारण इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, नगरीय सभ्यता कहा जाता है, शहरी सभ्यता कहा जाता है, या प्रथम नगरीय क्रांति भी कहा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता को। मैंने यहाँ पे पांच पॉइंट लिखे हैं, पांचों की पांचों पॉइंट्स एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार बार रिपीट हो होकर पूछे जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे प्रत्येक पॉइंट बता रहा हूँ वो एग्जाम से रिलेट करके बता रहा हूँ, एग्जाम को एग्जाम से संबंध लेकर बता रहा हूँ, क्योंकि मैं वही पॉइंट बता रहा हूँ जो एग्जाम से पूछे जाएंगे और पूछे जाते रहे हैं। बात समझ गए होंगे यहाँ पे कि सिंधु घाटी सभ्यता किसके लिए जानी जाती थी, अपनी व्यवस्थित नगर निर्माण योजना के लिए जानी जाती थी, अपनी व्यवस्थित न-, नियोजित नगर निर्माण व्यवस्था के लिए जानी जाती थी। इस कारण सिंधु घाटी सभ्यता को क्या कहा जाता था, नगरीय सभ्यता या शहरी सभ्यता, प्रथम नगरीय क्रांति कहा जाता था। अब बात करते हैं दोस्तों हम इसके अगले पॉइंट्स की कि इसको कांस्य युगीन सभ्यता या आर्य पूर्व नागरिक सभ्यता क्यों कहा जाता था। ये उपनाम के बारे में मैंने आपको पिछली क्लासेज में वैसे बता दिया है। सिंधु घाटी सभ्यता का जब मैंने नामकरण पढ़ाया था, आप पिछली क्लास है हमारी एक सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण व तिथि निर्माण व काल निर्धारण, उस चीज़ में इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से व्याख्या की है कि उस इस काल में कांसे का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया, इस वजह से इसको कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया। इस काल के मनुष्य लोहे से अनभिज्ञ थे, कांसे का प्रयोग करते थे, तांबे का प्रयोग करते थे, इस वजह से इसको कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया। और ये आर्यों से पहले बसी थी। आर्य संस्कृति किसे कहते हैं, वैदिक संस्कृति को। तो ये आर्य संस्कृति से पहली सभ्यता थी, इसको आर्य पूर्व नागरिक सभ्यता कहा गया। ये इसके अन्य नाम है, ये भी एग्जाम से पूछे जाते हैं कि किसे आर्य पूर्व नागरिक सभ्यता कहा जाता है, तो आपको बता देना सिंधु सभ्यता को। किस सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है, तो सिंधु सभ्यता को। किस सभ्यता को शहरी सभ्यता या, या नगरीय सभ्यता कहा जाता है, सिंधु सभ्यता को। किस सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति कहा जाता है, सिंधु सभ्यता को। ये तो हो गई बात इनके नाम की। अगर बात करें दोस्तों हम किसकी कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो नगरीय विन्यास था, नगरों का जो डिजाइन था, वो किस आधार पर था, हम बात करेंगे उसकी। ये सभी के सभी पॉइंट्स दोस्तों इंपॉर्टेंट हैं, इन पांचों पॉइंटों को अच्छे से याद कर लेना दोस्तों, क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारी आर्य संस्कृति थी, आर्य संस्कृति सिंधु घाटी सभ्यता के बाद विकसित हुई। और ये कैसी संस्कृति थी, ग्रामीण संस्कृति थी। कैसी सभ्यता थी ये आर्य सभ्यता, कैसी सभ्यता थी दोस्तों, वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी।
जबकि इस सभ्यता में वेदों का निर्माण, वेदों की रचना हुई, ब्राह्मण ग्रंथों की रचना हुई, उपनिषदों की हुई रचना दोस्तों, आदि साहित्यिक स्रोत यानी कह सकते हैं आदि साहित्यों की रचना हुई। जब साहित्यों की रचना को देखते हुए, और राजा महाराजाओं का काल भी था ये दोस्तों, यहाँ पे कई राजा हुए, तो उस काल को देखते हमारे मन में ये भ्रांति पैदा होती है, लोगों के कन्फ्यूजन पैदा होता है कि हो सकता है कि जो हमारी आर्य सभ्यता यानी वैदिक सभ्यता है ये नगरीय होगी, और ये तो क्या थे, सबसे पहले प्राणी थे, सबसे पहली सब नागरिक सभ्यता थी, ये सबसे पूर्व पहली नागरिक सभ्यता थी, इस वजह से हो सकता है ये ग्रामीण हो, जबकि ऐसा नहीं है। वैदिक सभ्यता को हम ग्रामीण सभ्यता कहते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता को हम नगरीय सभ्यता या शहरी सभ्यता कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो सभ्यता थी अपने नियोजित नगर व्यवस्था निर्माण व्यवस्था के लिए जानी जाती थी। पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे दोस्तों यहाँ तक। अब मैं बात करता हूँ कि इनके नगरों के निर्माण की व्यवस्था कैसी थी, उस टॉपिक पर लेकर चलता हूँ। ये पांचों की पांचों पॉइंट एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, और आप पुराने एग्जाम्स का अगर अध्ययन करेंगे तो आपको ये सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं किसी रूप में मिल जाएंगे, प्रत्येक बोर्ड में पूछे जाते हैं। ऐसा मैं स्पष्ट एक ही बोर्ड का नाम नहीं ले रहा हूँ, जितने चाहे पुलिस का पेपर हो, चाहे लेखपाल का हो, चाहे पटवारी का हो, चाहे रीट का हो, चाहे एसएससी का हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी का, चाहे यूपीएससी का हो, चाहे आरपीएससी का हो, किसी भी बोर्ड का एग्जाम्स हो, उन एग्जाम्स के लिए, सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस पाँचों के पांचों पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। बात करता हूं मैं इनकी नगरीय व्यवस्था कैसी थी, यानी सिंधु घाटी सभ्यता की जो नगरीय शहर थे उनकी नगरीय व्यवस्था या नगरों की विन्यास पद्धति क्या थी। देखिए दोस्तों, अगला पॉइंट है हमारा नगर विन्यास पद्धति। अगर मैं आपको बता दूं कि नगर विन्यास पद्धति कैसी थी सिंधु घाटी सभ्यता की, कि जो नगर विन्यास पद्धति थी वो किस टाइप की थी, इस बात पे गौर करना दोस्तों। तो इनकी जो नगर पद्धति थी वो जाल, उस नगर पद्धति को, नगर निर्माण की पद्धति को क्या कहा जाता था, जाल पद्धति कहा जाता था, जाल पद्धति कहा जाता था। गौर करना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्रिड सिस्टम, ग्रिड सिस्टम, यहाँ हम इसको भी कह सकते हैं ग्रिड पद्धति, ग्रिड पद्धति। ठीक है दोस्तों, बात गौर करना मेरे दोस्तों, यहाँ पे अच्छी अच्छी बात मैं बता रहा हूँ आपको, एग्जाम से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे बता रहा हूँ। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों के विन्यास निर्माण की पद्धति कौन सी थी, तो आपको बता देना जाल पद्धति। अगर जाल पद्धति ऑप्शन में नहीं देगा तो आपको ग्रिड पद्धति देगा। इसको इंग्लिश में हम ग्रिड पद्धति या ग्रिड सिस्टम भी कहते हैं। एक बार एसएससी टेन प्लस टू में ये पूछा गया था कि सिंधु घाटी सभ्यता के नगर विन्यास पद्धति कैसी थी, नगरों की विन्यास पद्धति कैसी थी। ऑप्शन में ग्रिड दिया था, तो ऑप्शन में आंसर था सही आंसर ग्रिड पद्धति। ठीक है, किस विन्यास पद्धति पर बने निर्मित थे? ग्रिड पद्धति पर निर्मित थे। इसको हम हिंदी में जाल पद्धति, इंग्लिश में ग्रिड सिस्टम कहते हैं। अब ये ग्रिड सिस्टम या ग्रिड पद्धति क्या आती है, यानी इस तक, तकनीक पर सिंधु घाटी सभ्यता के नगर बसे हुए थे। किस तकनीक पर? जाल टेक्निक्स पर या जाल ग्रिड सिस्टम पर बने हुए थे। अब देखिए कैसी होती है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि ये कैसे होते थे इन नगरों की व्यवस्था। ये जो ग्रिड पद्धति कैसी दिखती है, इस पद्धति में जो शतरंज की बिसात होती है, आपने शतरंज देखा होगा, शतरंज में इस प्रकार के खाने बने हुए होते हैं। इस तरीके से सिंधु घाटी सभ्यता के नगर बसे हुए थे। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए, मान के चलो ये हमारी सड़क है, इतना ले लेते हैं यहाँ तक, ज़्यादा बड़ा चित्र भी नहीं बनाएंगे। ये इसको हमने कहा मुख्य सड़क। ठीक है दोस्तों, ये हमारी क्या है, मुख्य सड़क है, सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों की मुख्य सड़क मान लो इसको आप। अब इसके बाद में यहाँ से मैं हम आपको बनाते हैं सहायक सड़क, यानी अच्छे से समझना फ्रेंड्स, इनको बोलते थे हम सहायक सड़क। इस तरीके से सहायक सड़कें होती थीं दोस्तों, सहायक सड़क। तो ये क्या कहलाएंगी हमारी सहायक सड़क, इनको क्या कहा जाएगा, सहायक सड़क। बात समझ में आपको आ गई होगी दोस्तों। अब इनमें सहायक सड़कों से भी कुछ सड़कें बनी हुई होती थीं। देखो दोस्तों, अब इन सहायक सड़कों में भी दोस्तों यहाँ पे क्या होती थी, इस प्रकार की सड़कें बनी हुई होती थी, छोटी छोटी सड़कें।
यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ। इनको बोलते थे छोटी सड़क। क्या बोलते थे? छोटी सड़क, छोटी सड़क। बात क्लियर हो गई होगी दोस्तों। तो यहाँ पे हमने सड़कों के तीन प्रकार बताए आपको। कितने प्रकार बताए दोस्तों? तीन प्रकार। यानी कि जो मेन सड़क होती थी ये वाली, इसको मुख्य सड़क बोलते थे, और जो इसको जोड़ती थी उनको बोलते थे हम सहायक सड़कें, और जो इनके बीच में होकर ये छोटी छोटी सड़कें निकल रही हैं इनको बोलते थे हम छोटी सड़क। क्या बोलते थे? छोटी सड़क बोलते थे। बात गौर करना इन तीनों सड़कों पर दोस्तों, आप गौर करनी है, आपको अच्छे से समझना है कि सड़कों के प्रकार कितने थे सिंधु घाटी सभ्यता में। तीन प्रकार थे दोस्तों, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ये सड़कें होती थी, ये होती थी दस मीटर के समथिंग। कितनी होती थी? लगभग दस पॉइंट पाँच मीटर चौड़ी होती थी। और जो ये सहायक सड़कें होती थी ये लगभग चार मीटर चौड़ी होती थी, और जो ये छोटी सड़कें होती थी ये लगभग डेढ़ मीटर होती थी, यानी एक से मीटर एक पॉइंट पाँच मीटर के समथिंग होती थी, यानी एक मीटर भी हो सकती हैं, डेढ़ मीटर भी हो सकती हैं, लगभग इतनी होती थी। इतनी इनकी क्या होती थी, इन सड़कों की चौड़ाई होती थी। बात क्लियर हो गई। तो मैं यहाँ पे आपको क्या समझाया मैंने यहाँ पे कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के नगर थे उन नगरों के निर्माण की पद्धति कौन सी थी? जाल पद्धति थी, ग्रिड पद्धति थी। एक पॉइंट याद रखना। दूसरा पॉइंट याद रखना कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो सड़कें थीं, जो सिंधु घाटी सभ्यता के शहर थे, वो किसके भांति दिखाई देते थे? शतरंज की बिसात के भांति। शतरंज की बिसात, शतरंज की बिसात के भांति ये दिखाई देते थे। अगर मान चलो उस समय गूगल मैप होता और मैप में शहर को देखते तो हमें ऐसा लगता है यहाँ पे मान चलो कोई शतरंज की बिसात बिछी हुई हो, यानी इस प्रकार ये डिजाइन किए गए थे शहर। अब देखो दोस्तों यहाँ से गौर करना, तो हमने यहाँ पे कितनी चीज़ पढ़ी, सड़कों के प्रकार कितने पढ़े। सिंधु घाटी सभ्यता के जो शहर थे उनमें सड़कों के प्रकार कितने थे? तीन। और तीनों प्रकार मैंने आपको बता दिए कौन कौन से थे। एक मुख्य सड़क जो लगभग दस पॉइंट पाँच मीटर चौड़ा होता था, एक सहायक सड़कें होती थी जो चार मीटर, लगभग चार मीटर चौड़ियाँ चौड़ी होती थी, और छोटी सड़कें जो लगभग डेढ़ मीटर चौड़ी होती थी उनको छोटी सड़कें बोला जाता था। यानी सड़कों के प्रकार कितने थे सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों में? तीन प्रकार थे, मुख्य सड़क, सहायक सड़क और छोटी सड़क। Points clear. इनकी मैंने चौड़ाई भी लगभग में बता दी क्योंकि इनकी लगभग सभी शहरों में एक सी नहीं मिली, लगभग लगभग मैंने आपको बताई है कि लगभग इतनी होती थी, ये लगभग इतनी, ये लगभग इतनी। एग्जाम में भी लगभग में ही देगा आपको, ऐसा नहीं फिक्स पूछेगा कितने सेंटीमीटर थी, ठीक है, फिक्स। अब बात करें दोस्तों तो ये तो ये तो यहाँ पे अब नर घर बसे हुए थे, ये घर बसे हुए हैं दोस्तों। क्या है ये, मान चलो हम कह सकते हैं यहाँ पे घर बसे हुए हैं इस प्रकार। यहाँ पे घर दूर दूर होते थे। घर कैसे होते थे दोस्तों? दूर दूर होते थे घर, ये यहाँ पे घर बसे हुए हैं। उसी प्रकार मैं आपको यहाँ पे भी बता देता हूँ, घर पास पास नहीं होते थे। जैसे वर्तमान समय में हमारी संस्कृति में हम घरों को बिल्कुल सटा के बनाते हैं ना, हमारे पड़ोसी का भी घर हमारे दीवार से लगा हुआ होता है, उस तरीके से उस समय मकान नहीं बनाते थे। अब ये मकान बने हुए हैं, इस प्रकार सड़कों का ये है। तो अब यहाँ से ये प्रश्न कैसे बनते हैं, बात समझना। एक प्रश्न तो ये हो गया जाल पद्धति, ग्रिड पद्धति, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। सड़कों के प्रकार कितने हो गए? तीन। अब ये पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कें कैसी थी, सड़कें कैसी थी, तो याद रखना दोस्तों सीधी, कैसी थी? सीधी और चौड़ी। ये एसएससी में कई बार पूछा गया कि सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कें कैसी थी, तो सीधी व चौड़ी सड़कें थी। कैसी थी? सीधी व चौड़ी सड़कें। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। और सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कें एक दूसरे को काटती थी, तो ये भी पूछा गया समकोण पर काटती थी। किस पर काटती थी? समकोण पर काटती थी। किस पर काटती थी? समकोण पर या चतुर्भुज पर, समांतर चतुर्भुज, इस प्रकार ऑप्शन में दिए गए थे। त्रिभुज पर काटती थी, समकोण पर काटती थी। देखो जितनी भी सड़कें काट रही हैं तो सब जगह समकोण बनना है। यहाँ पे भी ये सड़कें काट रही है एक दूसरे को, हर जगह समकोण बनना है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो सड़कें थी एक दूसरे को किस पर काटती थी? समकोण पर काटती थी। Points clear. Sindhu घाटी सभ्यता की सड़कें कैसी थी? सीधी व चौड़ी थी, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता की सड़कों कितने प्रकार की होती थी? तीन प्रकार की। सिंधु घाटी सभ्यता के नगर किस पद्धति पर बसे हुए थे? जाल पद्धति या ग्रिड पद्धति पर बसे हुए थे। ये था सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों के निर्माण की पद्धति। अब बात करते हैं हम इनके घरों के निर्माण की, घर किस तरीके से बनाते थे। पॉइंट्स गौर करना, मैं एक एक पॉइंट्स बता रहा हूं दोस्तों, इसको आप अच्छे से नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना और बाद में अच्छे से इसको समझना, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं चलता हूँ अगले पॉइंट्स यानी घरों के निर्माण की तरफ। ये तो नगरों की निर्माण की तकनीक हो गई, नगरों को इस डिजाइन से बनाया जाता था। सड़कों के ये तीन पॉइंट्स अवश्य याद रखना कि सड़कें तीन प्रकार की होती थी, सीधी व चौड़ी होती थी और समकोण पर काटती थी। नगर ग्रिड, ग्रिड पद्धति, जाल पद्धति से निर्मित थे। पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे हमारे। अब बात करते हैं घरों की पद्धति, घरों के निर्माण की पद्धति। घरों के निर्माण की पद्धति, सॉरी घरों के निर्माण की पद्धति से पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना भूल गया कि नगरों की, ये तो नगरों की डिजाइन मैंने बता दी थी, और जो नगर होते थे, नगर, नगर का विभाजन, नगर का विभाजन और देख लें दोस्तों, नगर का विभाजन। घरों के निर्माण के बारे में बताने से पहले नगर के बारे में तो देख लिया, नगर किस तरीके से बसे हुए होते थे। अब नगर का विभाजन में बता देता हूं दोस्तों कि नगर, संपूर्ण नगर की बात करें दोस्तों कि संपूर्ण नगर दो हिस्सों में बटा हुआ होता था। कितने हिस्सों में बटा हुआ होता था? दो हिस्सों में बटा हुआ होता था। एक हिस्सा ये रहा, एक हिस्सा ये रहा। जो सबसे ऊंचा हिस्सा, एक हिस्सा कैसा होता था? ऊंचा हिस्सा, ये सबसे ऊंचा, ऊंचा हिस्सा, और एक होता था कम ऊंचा, कम ऊंचा। ठीक है फ्रेंड्स, याद गौर करना इस बात को। यानी एक हिस्सा दो टीलों पर बसा हुआ होता था शहर, एक टीला कैसा होता था? कम ऊंचा होता था, और एक हिस्सा कैसा होता था? एक टीला सबसे ऊंचा होता था, यानी ऊंचा होता था। ठीक है फ्रेंड्स, बात समझना। और जो सबसे ऊंचा टीला होता था उसको हम पश्चिमी टीला बोलते थे, यानी वो पश्चिम दिशा में होता था हमेशा। किस दिशा में होता था? पश्चिम दिशा में होता था, जिसको पश्चिम टीला कहते थे। पॉइंट्स गौर करना। इस वजह से पश्चिम टीला कहते थे, और इस पर ही दुर्ग अवस्थित होता था। इस जो मेन दुर्ग होता था, जो बड़े वर्ग के लोग रहते थे वो इसी दुर्ग में रहते थे, इस वजह से इसको दुर्ग टीला कहते थे। और जो ये इधर का टीला होता था, जो कम ऊंचा टीला, ये पूरब दिशा में होता था, इस वजह से इसको पूर्वी टीला कहते थे। और यहाँ पे नगर के वासी रहते थे, इस वजह से इसको नगर टीला कहते थे। गौर करना, एक पॉइंट क्लियर। दूसरी बात है कि जो पश्चिम का टीला होता था, इस पश्चिमी टीला होता था, दुर्ग टीला, इसके चारों तरफ एक दीवार बनी हुई होती थी, इसके चारों तरफ एक दीवार बनी हुई होती थी इस वजह, और उस दीवार के चारों तरफ दीवार बनी होती थी, और इस शहर के अंदर जाने के लिए एक दरवाज़ा होता था। यहाँ से, यहाँ से इस शहर के अंदर की, की एंट्री की जाती थी, प्रवेश किया जाता था। यानी इस टेक्निक्स पर, यानी जितने भी नगर के तरीके तो बता दिए, विन्यास पद्धति, बसाया, बसावट तो मैंने बसा बता दी कि बसावट किस तरीके से थी, इस प्रकार सड़कों के समकोण पर काटती थी, इस प्रकार बसावट थी, तो बसावट इनके अंदर होती थी। ठीक है दोस्तों, इस शहर के अंदर, इस शहर के अंदर पूरा शहर दो हिस्सों में विभक्त था। पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, यहाँ से बात समझ में आ गई होगी। अब आपके मन में एक और प्रश्न आ रहा होगा कि इस दुर्ग टीले में कौन निवास करते थे? पुरोहित वर्ग के लोग निवास करते थे, पुरोहित वर्ग के लोग या उच्च वर्ग के लोग निवास करते थे इस टीले में। और इस टीले में मैं इनकी बताया नगर के वासी रहते थे, जिन नगर के वासियों में कौन-कौन शामिल थे? व्यापारी वर्ग के लोग, ठीक है, और सैनिक वर्ग के लोग, और शिल्पी वर्ग के लोग, और अन्य नागरिक, और अन्य नागरिक, और अन्य नागरिक किस टीले में रहते थे? व्यापारी, सैनिक, शिल्पी और अन्य नागरिक। इनके अलावा भी जो अन्य नागरिक थे वो इस पूर्वी टीले में रहते थे, नगर टीले में रहते थे। और जो पश्चिमी टीला था, जिसको सबसे ऊंचा टीला भी कहते थे और दुर्ग टीला के नाम से भी जाना जाता था, जिसके चारों तरफ एक दीवार की दीवार बनी हुई होती थी, जिसको क्या कहते थे? रक्षा प्रस्वीर कहते थे। इस दीवार को क्या कहते थे? रक्षा प्रस्वीर कहते थे, यानी कि बाउंड्री, रक्षा कवच कहते थे इस दीवार को, इस शहर, इस हिस्से की। यहाँ पे कौन रहता था? पुरोहित वर्ग के लोग रहते थे। ये भी पॉइंट याद रखना। अब यहाँ तक बात समझ में आ गई कि हमारे सिंधु घाटी सभ्यता के जितने भी शहर थे वो इसी इसी हिस्से से, यानी इसी विभाजन के आधार पर निर्मित थे। लेकिन मैंने आपको जब कुछ शहरों के बारे में बताया तो सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ शहर, कुछ शहर सबसे ऊंचा, मैं यहाँ लिख देता हूँ, कुछ शहरों के बारे में मैंने आपको यहाँ पे बताया था फ्रेंड्स, जिनमें मैंने बताया था आपको किसके बारे में, लोथल, सुरकोटड़ा, कालीबंगा और धौलावीरा, और धौलावीरा और चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो। यानी ये पांच शहर इस विभाजन पर नहीं बसे हुए थे, इस तरीके से नहीं बसे हुए थे। बाकी के सिंधु घाटी सभ्यता की लगभग अब तक 1500 शहरों की खुदाई हुई है और उन सभी शहरों का जो विभाजन किया गया था, यानी विन्यास पद्धति तो जाल पद्धति थी, लेकिन उनका विभाजन इसी तरीके से था, इसी आधार पर था, पश्चिम टीला और पूर्वी टीला, जिसको एक में दुर्ग टीला अवस्थित था, एक में नगर टीला बोलते थे। ये ऊंचा होता था और ये उससे कम नीचा होता था, यानी इससे कम ऊंचा होता था। ठीक है, यहाँ पुरोहित वर्ग के लोग निवास करते थे, यहाँ पे व्यापारी, सैनिक, शिल्पी और अन्य नागरिक निवास करते थे नगर टीले में। यानी सभी जितने भी स्थल हैं वो इसी टाइप से बसे हुए थे। लेकिन ये पांच स्थलों के बारे में मैंने आपको बताया है, ये हमारे पांच स्थल हैं, आपके ये दिख रहे होंगे आपको, लोथल, सुरकोटड़ा, कालीबंगा, धौलावीरा, चन्हूदड़ो। ये पांचों की पांचों नगर इस पद्धति पर आधारित नहीं थे, इस इन पांचों नगरों का विभाजन इस तरीके से नहीं था। लोथल का कैसे था कि लोथल और सुरकोटड़ा, इसके बारे में बता दें कि ये जो पूरा लोथल था एक ही हिस्से में बना हुआ था, इसके दो हिस्से नहीं थे। लोथल शहर के दो हिस्से नहीं थे इस टाइप के, नगर टीला और दुर्ग टीले नाम का कोई भी विभाजन नहीं था लोथल में। और इस संपूर्ण टीले की ही क्या हो रही थी, बाउंड्री हो रही थी, और इसी में सभी लोग रहते थे, पुरोहित वर्ग के हों चाहे शिल्पी वर्ग के। और यही पैटर्न था किसमें, सुरकोटड़ा में। ठीक है, ये सेम पैटर्न था। लोथल और सुरकोटड़ा दोनों ही गुजरात में अवस्थित है और दोनों पास पास थे, और दोनों में नगरों का जो विभाजन का पैटर्न था वो ये था कि इसमें नगरों का कोई विभाजन नहीं किया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता के ऐसे कौन से स्थल हैं जिन जिन स्थलों में नगर का कोई विभाजन नहीं है, नगरीय विभाजन नहीं पाया गया, बहुत इंपॉर्टेंट समझने वाली बात है, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं इस तरीके की भाषा का जब एग्जाम में प्रयोग करता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के ऐसे कौन से स्थल हैं जिनमें नगरीय विभाजन नहीं पाया गया। भाषा कितनी टफ कर दी है, नगरीय विभाजन किसमें नहीं पाया गया? लोथल और सुरकोटड़ा में। यानी ये दो दोनों शहर दो हिस्सों में नहीं बटे हुए थे, एक ही हिस्से में बने हुए थे और उस एक ही हिस्से की क्या हुई थी, दीवार बनी हुई होती थी जिसको हम रक्षा प्रस्वीर कहते हैं। कालीबंगा की बात करें दोस्तों तो कालीबंगा दो हिस्सों में विभक्त था। मैं बता दूं आपको कि कालीबंगा दो हिस्सों में विभक्त था, लेकिन दोनों हिस्सों की क्या हो रही थी, बाउंड्री हो रही थी। दोनों हिस्सों की क्या हो रही थी, बाउंड्री हो रही थी, यानी दोनों हिस्से ही रक्षा प्रस्वीर से घिरे हुए थे। सिंधु घाटी सभ्यता का एकमात्र ऐसा स्थल जिसका नगरीय टीला भी किससे, रक्षा प्रस्वीर से घिरा था। नगरीय टीले की भी क्या हो रही थी, रक्षा प्रस्वीर हो रही थी, वो था कालीबंगा। बात करते हैं धौलावीरा की, तो धौलावीरा का विभाजन तीन में था। कितने थे? तीन हिस्से में बटा हुआ था। एक को उच्च शहर, एक को मध्य शहर और एक को निम्न शहर बोलते थे। इन सभी के बारे में बता दिया, आप देखें जाके क्लासेस देखें पीछे धौलावीरा के बारे में पढ़ें। चन्हूदड़ों के बारे में बात करें तो चन्हूदड़ों में कोई किलेबंदी नहीं थी, कोई हिस्सा नहीं था, ये खुल्लम खुल्ला बसा हुआ था, बिना दुर्ग का एकमात्र शहर था। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक एक पॉइंट को अच्छे से रट लेना कि चन्हूदड़ो बिना दुर्ग का एकमात्र दुर्ग था, धौलावीरा तीन हिस्सों में बटा हुआ था, कालीबंगा दो हिस्सों में बटा हुआ था, दोनों हिस्से के क्या थे, किलेबंदी थी, सुरकोटड़ा और लोथल एक ही हिस्से में विभाजित था। Points clear. मैं बात करता हूँ नेक्स्ट अगले पॉइंट्स की, घरों के निर्माण की पद्धति के बारे में हम बात करते हैं। घरों के निर्माण की पद्धति, घरों के निर्माण की पद्धति। अब बात करते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता के घरों के निर्माण की पद्धति कैसी थी, घर किस तरीके से बनाते थे। तो याद रखें दोस्तों, घरों के निर्माण की पद्धति में बात करें तो घरों का निर्माण, घरों का निर्माण किससे करते थे? ईंटों से करते थे। किससे करते थे? ईंटों से। बांस के, कच्ची मिट्टी के कोई मकान नहीं थे। इनके मकान किससे बने हुए थे? पक्की ईंटों से। किससे बने हुए थे? पक्की ईंटों से बने हुए थे यहाँ के घर, सिंधु घाटी सभ्यता के घर। और ईंटों का विन्यास, अगर ईंटों की विन्यास की बात करें तो ईंट चार अनुपात दो अनुपात एक के विन्यास पर बनी हुई थी। एक तरीके से हम कह दें कि चार इंच लंबी, दो इंच चौड़ी और एक इंच मोटी, मोटी एक इंच मोटी एक तरीके से हम कह सकते हैं। इस आधार पे, यानी चार फुट भी कर सकते हैं, यहाँ पे दो फुट भी कर सकते हैं और एक फुट मोटी भी कर सकते हैं। चार अनुपात दो अनुपात एक के विन्यास पर बनी थी ईंटें और दोनों तरफ से क्या थी, प्लेन थी, यानी इसमें कोई भी खांचे या सांचे नहीं थे, बिल्कुल सेम एक तरीके से प्लेट कह सकते हैं, एक तरीके से एक ऐसा प्लेन पत्थर कह सकते हैं जो दो, जिसकी दोनों सतह क्या है, प्लेन है। तो ईंट क्या जो बनी होती थी वो चार अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात पर बनी हुई होती थी और दोनों सतहों पर कोई भी सांचे नहीं थे। लेकिन मैंने आपको बताया था कि दो शहर ऐसे हैं जहाँ से इस तर, इस डिजाइन से भिन्न ईंटें मिली। एक है कालीबंगा, कौन सा है? कालीबंगा, और एक है चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो। ये तो क्या है, प्लेन ईंट। लेकिन यहाँ से क्या मिली, अलंकृत ईंट, नक्काशीदार ईंट। और यहाँ से कैसी मिली थी, वक्राकार ईंटें मिली थी, वक्राकार ईंटें मिली थी कहाँ से, चन्हूदड़ो से। ये भी बात याद रखना कि अलंकृत या नक्काशीदार ईंटें कहाँ से मिली थी, कालीबंगा से, और चन्हूदड़ो से कैसे मिली, वक्राकार ईंटें। पर ये पूरे शहर में नहीं, किसी विशेष घरों में पाई गई। हो सकता है उस घर के लोग दिमागदार हो, उन्होंने कुछ डिजाइन कुछ अलग करने की सोची हो तो वहाँ पे उन्होंने इस टाइप की ईंटें बनाई होंगी। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के सभी शहरों में इस टाइप की ईंटें मिली थी, इस तरीके की ईंटें मिली थी। लेकिन कालीबंगा शहर की खुदाई में जब एक कमरे की खुदाई की, एक कमरे की फर्श में इस तरीके की ईंटें पाई गई, अलंकृत ईंटें पाई गई। उसी प्रकार चन्हूदड़ो के एक हिस्से में यानी एक घर में भी वक्राकार ईंटों पाई गई एक फर्श में। ठीक है, पॉइंट्स क्लियर। ये तो हो गई हमारे घरों के निर्माण की पद्धति। घर किससे बनाए जाते थे, ईंटों से बनाए जाते थे। चार अनुपात दो अनुपात एक का ईंटों का रेशियो होता था और ये दोनों सतहें प्लेन होती थी। लेकिन कालीबंगा चन्हूदड़ों से अलंक इससे अलंकृत ईंटें और इससे वक्राकार ईंटें प्राप्त हुई। अब बात करते हैं जी, जब ये घर बनाते थे दोस्तों, मान चलो ये सड़क है हमारी और इस सड़क के चारों तरफ ये मान चलो ये घर बना रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इस जब ये घर बनाते थे दोस्तों तो घर कैसे बनाते थे, बात गौर करना, इस तरीके से बनाते थे। और ये इस तरीके से यहाँ पे ये होता था, ये इस तरीके की बाउंड्री रखते थे, ये बाउंड्री है। अब यहाँ से गैलरी बनाते थे, गली बनाते थे, ये गली ये रही। और यहाँ पे इस कोने में ये क्या रखते थे, अपना दरवाज़ा रखते थे इस जगह पे। इस जगह पे क्या रखते थे, दरवाज़ा रखते थे। यानी यहाँ पे भी दीवार है और ये पूरी आगे भी दीवार है, यहाँ पे कोई भी खिड़की दरवाजे नहीं है। और इस प्रकार यहाँ से आदमी एंट्री करके जाता था। यानी हम कुल मिला के कह सकते हैं कि घरों की खिड़की व दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ नहीं होते थे, मुख्य सड़क की तरफ नहीं होते थे, नहीं होते थे।
किसके? सिंधु घाटी सभ्यता के जो, जो घर थे उनकी जो खिड़की दरवाजे थे मुख्य सड़क की, हमारी सड़क है मुख्य सड़क की तरफ नहीं होते थे, जबकि कहाँ खुलते थे? गलियों में खुलते थे। कहाँ खुलते थे? पीछे की गलियों में खुलते थे, जिनको छोटी गलियाँ भी कह सकते हैं, या फिर अपनी स्पेशल एक बाउंड्री करके अलग से गैलरी बना लेते थे, तो यहाँ से अपने मकान में रहते थे। और मकान दूर दूर बनाते थे। कैसे बनाते थे दोस्तों? ये दूर दूर बनाते थे मकान। और दूर दूर क्यों बनाते थे? ये लोग यहाँ पे जादू तोड़ने और अंधविश्वास में भरोसा करते थे। इनका ये मानना था कि अगर हम इस पड़ो, अपने पड़ोसी के पास में घर बनाएंगे तो ये हो सकता है हम पर जादू टोना कर दे या हमारे घरों वालों पर। इस वजह से जादू टोने के भय से ये घर एक से दूसरे से दूर दूर बनाते थे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग। लेकिन मैंने आपको बताया था कि लोथल एकमात्र ऐसा शहर है, लोथल, लोथल को जब मैंने पढ़ाया तो मैंने बताया लोथल एकमात्र ऐसा शहर है जो इस पद्धति का क्या करता है, इस पद्धति से अलग है। यानी इस सभ्यता के घरों की खिड़की, घरों के खिड़की व दरवाजे, खिड़की व दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे। कहाँ खुलते थे? मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे, खुलते थे। बात समझना, मैं इतने अच्छे ढंग से आपको समझा रहा हूँ सिंधु घाटी सभ्यता का नगरीय विन्यास कि सिंधु घाटी सभ्यता का लो-, शहर लोथल एकमात्र ऐसा शहर था जिसके घरों के खिड़की व दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ, यानी इधर ही इनके खिड़की दरवाजे खुलते थे लोथल शहर के। यानी इस बात करें तो इसकी जो खिड़की दरवाजे थे मुख्य सड़क की तरफ ही खुलते थे। ठीक है दोस्तों, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के अन्य शहरों के खिड़की दरवाजे घर के पीछे की तरफ खुलते थे, ना कि मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे। और ज़्यादातर सिंधु घाटी सभ्यता के मकानों में, घरों में खिड़कियां बहुत ही कम मात्रा में पाई गई हैं, और खिड़कियां जो पाई गई हैं थोड़ी बहुत वो ज़्यादातर मोहनजोदड़ो शहर में मिली हैं, बाकी के अन्य शहरों में न्यूनतम खिड़कियां मिली हैं, कोई नाम मात्र, यानी इनके मकानों में खिड़कियां होती ही नहीं थी। मैं आपको बता देता हूँ, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग केवल एक दरवाज़ा रखते थे, वो भी मुख्य सड़क की तरफ ना रखकर पीछे की गलियों की तरफ रखते थे। पॉइंट्स यहाँ तक क्लियर हो गए होंगे दोस्तों, तो मेरे हिसाब से आपको ये सारे पॉइंट्स समझ में आ गए होंगे। और एक बात और याद रखना इंपॉर्टेंट्स मैं आपको समझा देता हूँ चलता चलता, ये टॉपिक ख़त्म होने वाला है, कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को मेहराब का ज्ञान नहीं था, मेहराब का ज्ञान नहीं था। इस पॉइंट को आप अच्छे से याद कर लेना। ये क्वेश्चन जो मल्टीपल टाइप के जो पॉइंट्स होते हैं दोस्तों, क्वेश्चंस होते हैं, उनमें रखा जाता है कि सिंधु घाटी निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, यानी सैंधव सभ्यता के प्रति निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। इस तरीके के जो प्रश्न होते हैं यूपी ट्रिपल एस सी बोर्ड खूब पूछता है इनको।
तो कथन रखेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नगरों का नगरों में रहते थे, पहला पॉइंट हमारा सही। वो कहेगा सिंधु घाटी सभ्यता के लोथल शहर के खिड़की दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ खुलते थे, ये भी सही है। वो ये कह देगा कालीबंगा शहर का नगरीय टीला भी दुर्गीकृत था। और चौथे में कह देगा सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को मेहराब का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को मेहराब का ज्ञान नहीं था। ये पॉइंट्स याद रखना कि इनको मेहराब का ज्ञान नहीं था, इनको मेहराब का ज्ञान, मेहराब क्या चीज़ होती है आपने देखे होंगे जो लहरिए तरीके से डिजाइन कर करके हम कोई डिजाइनिंग निकालते हैं ना, इस प्रकार की टेढ़ी मेढ़ी दीवारों पे आपने देखा हो छत पे हम निकालते हैं डिजाइन करके, ये बिल्कुल प्लेन दीवारें थी, इनकी डिजाइन दीवार पे कोई डिजाइन टेढ़ी मेढ़ी डिजाइन नहीं थी, प्लेन दीवार थी और उनको मेहराब का ज्ञान नहीं था। लहरेदार जो अपने टेढ़े मेढ़े ढंग से हम डिजाइनिंग बनाते हैं उस तरीके का इनको कोई ज्ञान नहीं था। ये थी हमारी सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय नगर नियोजन की व्यवस्था के बारे में संपूर्ण जानकारी। मैंने एक एक पॉइंट लेते हुए परीक्षा से संबंधित एक भी पॉइंट दोस्तों इसमें नहीं छोड़ा है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करना है और शेयर ज़्यादा किया करें दोस्तों। अपने सभी दोस्तों को बताएं कि इतिहास की यहाँ पे एक एक clear by step by step यानी क्लियर करते हुए सारे फैक्टेबल पॉइंट्स पढ़ाए जा रहे हैं यहाँ पे इतिहास की क्लासेज में। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगली क्लास में। अगली क्लास में हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की कला के बारे में कि वो कला कैसी थी, उनकी मोहरें कैसी थी, लिपि कैसी थी, वो सॉरी मोहरें कैसी थी, मृदभांड कैसी थी, मूर्तियाँ किस तरीके से बनी थी। तो अगली क्लास में बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की कला संस्कृति के बारे में, कलाओं के बारे में। तो फ्रेंड आज की क्लास में बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगली क्लास में। तब तक आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे।